Hello guys, welcome to HP competitive exam. आज के इस वीडियो में हम जीके कवर करेंगे जो कि मिक्स रहेगी हमारी। हिमाचल जीके के क्वेश्चन रहेंगे इसमें, इंडिया जीके के प्लस करंट अफेयर के क्वेश्चन रहेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके आने वाले एग्जाम के लिए। तो आई होप आपको ये वीडियो सीरीज अच्छी लग रही होगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, किस राज्य में सबसे ज़्यादा विधानसभा सीटें हैं? ठीक है, तो मिसप्रिंट है थोड़ा सा यहाँ पे, विधान राज्य की जगह आएगा डिस्ट्रिक्ट। ठीक है, कौन से जिले में जो है सबसे ज़्यादा विधानसभा सीटें हैं ये आपको बताना है। चार ऑप्शन दे रखे हैं, तो कांगड़ा यहाँ पे जो है यानी ऑप्शन नंबर दो हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। कांगड़ा की अगर मैं विधानसभा सीटों की बात करूँ तो यहाँ की इनकी जो सीटें हैं इनकी टोटल संख्या है पंद्रह। पंद्रह सीटें हैं आपकी कांगड़ा से सबसे ज़्यादा। सेकंड नंबर पे बात करें तो सेकंड नंबर पे है मंडी, इसमें दस सीटें हैं विधानसभा की। और वहीं पे शिमला की बात करें तो शिमला से आठ सीटें हैं विधानसभा की। थोड़ी सी नज़र डाल लेते हैं हिमाचल विधानसभा के ऊपर। तो देखिए हमारी जो विधानसभा है शिमला में लोकेटेड है, आपको पता है। तो इसकी टोटल सीटें कितनी हैं, सिक्सटी एट। कितनी सीटें हैं टोटल? सिक्सटी एट है, जिसमें से फोर्टी फोर है आपकी बीजेपी की, क्योंकि बीजेपी की गवर्नमेंट है अभी। और उसमें से जो है ट्वेंटी वन है कांग्रेस की, ये नेशनल कांग्रेस की, ठीक है, और तीन जो है अदर है। इसके साथ मैं आपको बता दूं हिमाचल में तीन पार्टियां हैं, एक तो बीजेपी पार्टी होगी आपकी, एक इंडियन नेशनल कांग्रेस होगी, और तीसरी जो पार्टी है वो है Indian communist party of India, ठीक है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया। तो तीन पार्टियां हैं हिमाचल प्रदेश में। अंतिम बार चुनाव हुए थे दो हज़ार सतारह में और जयराम जो है मुख्यमंत्री बने थे। तो यहीं पे बात कर लेते हैं कांगड़ा से, आपको याद करना है कांगड़ा जो है सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन वाला जिला भी है हिमाचल प्रदेश का, ठीक है। नंबर वन जिला जिसकी जनसंख्या सबसे ज़्यादा है वो कांगड़ा में है। तो इसी कारण जो है यहाँ की विधानसभा सीटें भी ज़्यादा है। कितनी है टोटल? पंद्रह सीटें हैं यहाँ से। और उसके बाद मंडी आता है आपका सेकंड नंबर पे, और थर्ड नंबर पे आता है आपका शिमला जिसकी आठ है। और दो हमारे जो जिले हैं ये है आपका किन्नौर और लाहौल स्पीति, लाहौल एंड स्पीति। तो इन जिलों की जो विधानसभा सीटें हैं वो कितनी है, एक एक। दोनों जिलों में एक एक विधानसभा की सीटें हैं। हमारे अभी करंट टाइम में राज्यपाल है बंडारू दत्तात्रेय, और एक ही सदन है हमारे हिमाचल में विधानसभा ही, ठीक है। कुछ एक राज्यों में विधान परिषद भी होता है, लेकिन हमारे यहाँ सिर्फ क्या है, विधानसभा है। और बंडारू दत्तात्रेय जो अभी करंट टाइम में राज्यपाल है हमारे हिमाचल प्रदेश के। और विधानसभा का कार्यकाल कितना होता है, इसका टेन्योर होता है पाँच साल। नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन है हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सबसे ज़्यादा मशरूम उत्पादन होता है, ठीक है। मशरूम उत्पादन के लिए कौन सा जिला माना जाता है, तो सोलन बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। तो सोलन जो है नाइनटीन नाइन्टी सेवन में क्या हुआ था, इसे mushroom city of India declare किया गया था हमारे मुख्यमंत्री द्वारा। मशरूम सिटी ऑफ इंडिया, ठीक है, इंडिया नॉट ये इंडिया का है, ठीक है, mushroom city of India declare किया गया था हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री, तत्कालीन जो मुख्यमंत्री थे। हिमाचल में ही जो है ये सोलन में ही आपका लोकेटेड है national research centre for mushroom, पहले उसका नाम था central central for mushroom research and training, ठीक है, national centre for mushroom research and training था उसका पहले का नाम, लेकिन नाइनटीन एट्टी थ्री में ये बना था और बाद में इसका नाम चेंज करके ये कर दिया national research centre for mushroom, national research centre for mushroom. और सिक्स्थ जो हमारा फाइव ईयर प्लान आया था, ठीक है, छठी पंचवर्षीय योजना आई थी, उसके तहत एस्टेब्लिश किया गया था। और वहीं पे मैं बता दूं मशरूम होता क्या है, ठीक है, तो ये कौन सी वर्ग में आता है, तो फंजाई में आता है आपका, यानी कवक, में बोलते हैं कवक, उस वर्ग में आता है। नेक्स्ट देखते हैं हम। नेक्स्ट है भला घाटी किस जिले में स्थित है, यानी भला जो वैली है वो लोकेटेड है आपकी मंडी डिस्ट्रिक्ट के अंदर। ऑप्शन नंबर फर्स्ट हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाए। मंडी जो है हमारा जिले के रूप में आया था कब, पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। पंद्रह अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को जो है जिले के रूप में का गठन किया गया था। और टोटल बाउंड्री शेयर की मैं अगर बात करूँ तो छः जिलों से सीमाएं साझा करता है हिमाचल प्रदेश के, ठीक है। और दमदमा महल हो गया आपका, सुकेत सत्याग्रह, सब लोकेटेड कहाँ से है, किससे संबंधित है, तो मंडी से है। अब एक मंडी राज्य आता है, एक मंडी शहर आता है। तो मंडी शहर से मैं आपको बता दूं, मंडी शहर की स्थापना किसने की थी, मंडी जो शहर था इसकी स्थापना की थी अजवर सेन ने। अजवर सेन द्वारा जो है मंडी शहर की स्थापना की गई थी। अच्छा, कब की गई थी एग्जामिनर पूछे तो आपको याद करना है पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी। पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में जो है अजवर सेन द्वारा मंडी शहर की स्थापना की गई। नेक्स्ट देखते हैं हम, doctor Y S Parmar Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री कितनी बार चुने गए, ठीक है। वाई एस परमार आपको पता है हिमाचल प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे, तो ये कितनी बार चुने गए, तो ये लगातार चार बार चुने गए। ऑप्शन नंबर थ्री हमारा यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चार बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं ये। और वहीं पे बात करूं इनकी, अगर थोड़ा सा एग्जामिनर टफ क्वेश्चन पूछ ले तो इनका जो है आपकी कंस्टिट्यूएंसी पूछ सकता है, निर्वाचन क्षेत्र पूछ सकता है। देखिए जब पहली बार इन्होंने इलेक्शन लड़ा था तो पछाद से लड़ा था, ठीक है, रेणुका पछाद जो है आपका सिरमौर के अंदर है। वो दूसरी बार जो है संघाड़ से लड़ा था। और लास्ट के जो दो इलेक्शन थे इनके वो दोनों कहाँ से थे, तो दोनों थे रेणुका से। चार बार इलेक्शन लड़ा था इन्होंने, दो बार रेणुका से, पहली बार पछाद से जो है इलेक्शन लड़ा था। चार बार हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। फर्स्ट टाइम कब बने थे, ठीक है, एग्जामिनर इस तरह से भी पूछ लेता है आपसे, फर्स्ट टाइम कब बने थे, तो नाइनटीन फिफ्टी टू, उन्नीस सौ बावन में जो है पहली बार हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे और पहले मुख्यमंत्री बने थे। अब थोड़े से फैक्ट हम यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। अच्छा, एग्जाम में आए कि सबसे छोटा कार्यकाल किस मुख्यमंत्री का रहा है हिमाचल प्रदेश में, ठीक है, तो सबसे कम जो कार्यकाल रहा है वो रहा है ठाकुर रामलाल जी का, ठाकुर रामलाल। तो ये जो है सबसे कम कार्यकाल वाले मुख्यमंत्री थे हिमाचल प्रदेश के। और सबसे ज़्यादा वाले कौन थे, तो वीरभद्र सिंह। वीरभद्र सिंह जो है वो छः बार हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री रह चुके हैं और सबसे ज़्यादा कार्यकाल है इनका। अच्छा, आप मुझे बता सकते हो कि ठाकुर रामलाल जो है हमारे कौन से नंबर के मुख्यमंत्री बने थे, ठीक है, इसका नंबर आप मुझे बताइएगा। और अभी करंट टाइम में हमारे मुख्यमंत्री कौन है, तो जयराम ठाकुर है।
जयराम ठाकुर, ठीक है, जो कि मंडी डिस्ट्रिक्ट से हैं और सतारवें मुख्यमंत्री है हिमाचल प्रदेश के, ठीक है। According to number, according to number कौन से है, तो सतारवें हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम, हिमाचल प्रदेश की पहली राज्यसभा सांसद कौन बनी थी? ठीक है, पहली महिला राज्यसभा सांसद कौन बनी थी? ये बनी थी Leela Devi. Option number second हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। देखिए वीडियो को शेयर जरूर कर दीजिएगा और लाइक जरूर कर दीजिएगा, इससे एक मोटिवेशन आता है कि आपके लिए अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कराया जा सके। तो लीला देवी जो है नाइनटीन फिफ्टी सिक्स, 1952 से 56 तक जो है पहली हिमाचल प्रदेश से राज्यसभा की सांसद बनी थी, पहली महिला राज्यसभा सांसद बनी। वहीं पे अगर हम बात करें चिरंजी लाल वर्मा की, तो ये पहले मैन थे, ठीक है, पहले पुरुष जो कि राज्यसभा में गए थे हिमाचल प्रदेश से। हिमाचल प्रदेश से लोकसभा और राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? तो जैसे आपको पता है लोकसभा और राज्यसभा है हमारी सेंटर में, तो लोकसभा की सीटें हैं हिमाचल प्रदेश से चार और वहीं पर राज्यसभा की कितनी सीटें हैं? तीन। हिमाचल प्रदेश राज्यसभा चुनाव जो है प्रतिनिधित्व करने का मौका हिमाचल प्रदेश को 1952 में मिला था और चिरंजी लाल वर्मा जो है फर्स्ट व्यक्ति बने थे जो कि राज्यसभा के लिए चुने गए थे और पहली महिला लीला देवी, ठीक है, ये आपको याद करना है। सबसे ज़्यादा टेन्योर किसका रहा है? ठीक है, सबसे ज़्यादा लंबे कार्यकाल वाले राज्यसभा सांसद हिमाचल प्रदेश से, तो इनका नाम है रोशन लाल। रोशन लाल जो है इनका कार्यकाल लगभग 18 साल तक रहा है हिमाचल प्रदेश से राज्यसभा सांसद के रूप में। और राज्यसभा से मैं कुछ एक क्वेश्चन आपको डिक्लेयर जो क्लियर कर देता हूँ आपके। इसका जो कार्यकाल होता है वो छः साल का होता है, ठीक है। राज्यसभा का जो कार्यकाल होता है वो छः सभा छः साल का होता है। इसे जो है हम अपर हाउस भी कहते हैं, यानी उच्च सदन के नाम से भी हम इसे जानते हैं। अभी करंट टाइम में जो है कौन कौन है हमारे हिमाचल प्रदेश से, तो तीन है राज्यसभा में। कौन कौन है? विप्लव ठाकुर, आनंद शर्मा और जेपी नड्डा, ठीक है। विप्लव ठाकुर, आनंद शर्मा और जेपी नड्डा जो है ये तीन है हमारे अभी करंट टाइम में राज्यसभा का जो प्रतिनिधित्व कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने अपना मंगलयान किस वर्ष लॉन्च किया था? ठीक है, हमारा जो पहला मंगलयान था वो किस वर्ष लॉन्च किया गया था? ये किया गया था आपका 2013 में, यानी फर्स्ट ऑप्शन जो है हमारा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे पाँच नवंबर 2013। पाँच नवंबर 2013 को जो है इसरो ने मंगलयान लॉन्च किया था हमारा श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश से। श्री हरिकोटा जो कि लोकेटेड कहाँ पे है? आंध्र प्रदेश में है। आंध्र प्रदेश से जो है इसे लॉन्च किया गया था। लॉन्च कौन करता है? तो हमारा जो स्पेस एजेंसी है जिसका नाम है ISRO, Indian space research organisation, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो बेंगलुरु के इसका अंदर इसका हेडक्वार्टर है। अभी करंट टाइम में इसके जो हेड है वो है के सिवान।
के सिवान जो है अभी करंट टाइम में इसरो के हेड है आपके। भारत जो है मंगलयान भेजने वाला चौथा देश बन गया था 2013 में, ठीक है, उससे पहले तीन अन्य देश थे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं यहाँ पे, विश्वामित्र द्वारा रचित गायत्री मंत्र किस वेद में वर्णित है? यानी विश्वामित्र जो गायत्री मंत्र लिखा था वो कौन से वेद में है? चार वेद दे रखे हैं आपके पास, तो ऋग्वेद बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारे यहाँ पे, ऑप्शन नंबर फर्स्ट। ऋग्वेद में देखिएगा दस मंडल है टोटल, और दस में से जो तीसरा मंडल है, तीसरे मंडल में विश्वामित्र द्वारा रचित गायत्री मंत्र का उल्लेख है, जो कि समर्पित किसको है? तो सूर्य देवता सावित्री को जो है समर्पित है। अभी एग्जामिनर क्या क्या पूछेगा आपसे, यहाँ से देखिएगा, एक तो आपसे डायरेक्टली पूछेगा गायत्री मंत्र के रचयिता कौन है, तो विश्वामित्र आपको याद करना है। और लिया रखा किस किस में है, कहाँ इसका वर्णन है, तो ऋग्वेद में इसका वर्णन है, कौन से मंडल में, तो थर्ड मंडल में। अच्छा, ये समर्पित किसको है, तो सूर्य देवता सावित्री को जो है ये मंत्र समर्पित है। तो चार वेद है, मैंने आपको बताया, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद और यजुर्वेद, ठीक है। ऋग्वेद जो है ये सबसे ओल्ड वेद है हमारा, यानी सबसे पुराना वेद है। और वहीं पे अगर हम बात करें अथर्ववेद की, तो ये सबसे न्यू वेद है, यानी सबसे बाद का वेद है, सबसे बाद यह लिखा गया था, सबसे पहले लिखा गया था आपका ऋग्वेद। ऋग्वेदों की जो रचना है, ठीक है, सॉरी, जो वेदों की जो रचना है, यानी जो हमारे चारों वेद है, लिखे किसने हैं, तो वेद व्यास को जो है इनका रचयिता माना जाता है। वेद व्यास ने जो है ये लिखे हैं। वहीं पे अगर मैं बात कर लूँ आपसे, एक एग्जामिनर और क्वेश्चन पूछता है वेदांग के बारे में। एक टर्म आती है वेदांग, एक टर्म क्या आती है वेदांग, और सेकंड टर्म आती है आपकी पुराण। तो वेदांकों की संख्या कितनी है, तो छः, ये आपको याद करना है। वेदांग कितने हैं हमारे, छः, और पुराण कितने हैं, अठारह। अठारह हमारे पुराण हैं, ठीक है। और सबसे पुराना पुराण कौन है, यानी सबसे ओल्डेस्ट पुराण, तो मत्स्य पुराण। मत्स्य पुराण जो है सबसे ओल्ड पुराण है। नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंधु घाटी सभ्यता की खोज किसने की थी, ठीक है। ये सभ्यता नहीं होगा, सिर्फ सिंधु घाटी होगा, ठीक है। पूरी सभ्यता की खोज नहीं की थी इन्होंने, सिर्फ सिंधु जो वैली थी उनकी उसकी खोज की थी। बाकी अलग अलग जैसे इसके छह प्रमुख नगर थे आपका मोहनजोदारो, कालीबंगन, ठीक है, राखीगढ़ी, तो अलग अलग पर्सन ने इनकी खोज की थी। लेकिन जो सिंधु थी इसकी खोज की थी दयाराम साहनी ने, यानी ऑप्शन नंबर ए हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे जो राखल दास बनर्जी है, इन्होंने आपका मोहनजोदारो की खोज की थी, ठीक है। मोहनजोदारो जिसका मतलब होता है सिंधी जो लैंग्वेज है उसमें इसका मतलब होता है मृतकों का टीला। अच्छा, तो अब बात करते हैं यहाँ से दयाराम साहनी की। तो दयाराम साहनी ने नाइनटीन ट्वेंटी वन, उन्नीस सौ इक्कीस में जो है इस घाटी की खोज की थी। और एक किस नदी के किनारे है, तो रावी नदी के किनारे, ठीक है। यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है आपको। जो सिंधु घाटी है ये रावी नदी के किनारे स्थित है, और जो आपकी मोहनजोदारो है ये है सिंधु नदी के किनारे।
ये कौन सी रिवर के साइड में है? तो ये सिंधु नदी के किनारे है। सिंधु घाटी से मैं आपको कुछ एक क्वेश्चन बता देता हूँ। एक तो एग्जामिनर पूछता है इसका जो कार्यकाल है वो क्या है, ठीक है, यानी इसका जो टाइम पीरियड है वो क्या है। तो कार्बन डेटिंग आपने सुना होगा सी फोर्टीन जिसे हम कहते हैं, तो उसके अनुसार इसका जो कार्यकाल रहा है यानी इसका जो पीरियड रहा है वो चौदह सौ ईस्वी से लेके सॉरी चौबीस सौ ईस्वी से लेके चौदह सौ तक रहा है। चौबीस सौ से लेके चौदह सौ तक रहा है सी फोर्टीन जो नई तकनीक है उसके उस पद्धति के अनुसार, ठीक है। कहीं आपको क्या मिलेगा, छब्बीस सौ भी मिलेगा, कहीं आपको सताईस सौ भी मिलेगा, लेकिन जो एक्यूरेट है जिसे माना जाता है, ठीक है, जो गवर्नमेंट एग्ज़ाम होते हैं जो इसे अप्रूव करते हैं वो चौबीस सौ मानते हैं इसे। तो चौबीस सौ बीसी से लेके आपका चौदह सौ बीसी तक इसका कार्यकाल रहा है, यानी इसका टाइम पीरियड रहा है। रावी नदी के किनारे है, मैंने आपको बता दिया। और जो ये सभ्यता थी इसे कांस्य सभ्यता यानी ब्रॉन्ज सभ्यता के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। ब्रॉन्ज सभ्यता या कांस्य सभ्यता के नाम से भी इसे जाना जाता था। और एक नगरीय सभ्यता थी और यहाँ की जो मिट्टी थी उसे आग में पकाते थे, उसे कहते थे टेराकोटा। ये क्यों बता रहा हूँ मैं आपको, देखिए आग में जो पकी मिट्टी थी उसे कहते थे टेराकोटा। ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अभी 2020 में उत्तर प्रदेश के जो खिलौने होते हैं, ठीक है, जो टेराकोटे होते हैं, उनके उन्हें जीआई टैग दिया गया। मिट्टी के बने जो खिलौने हैं उन्हें जीआई टैग दिया गया, कहाँ से, उत्तर प्रदेश से। तो ये आपको याद करना है, ये सिंधु घाटी सभ्यता से चले आ रहे हैं टेराकोटा, और ये उत्तर प्रदेश में अभी 2020 में जो इन्हें जीआई टैग दिया गया। नेक्स्ट देखते हैं हम, सबसे छोटा कार्यकाल किस प्रधानमंत्री का, ठीक है, किस भारत के कौन से प्रधानमंत्री का टेन्योर जो है सबसे कम रहा है, तो अटल बिहारी वाजपेयी, यानी ऑप्शन नंबर फोर हमारा करेक्ट आंसर हो जाता है। यहाँ पे इनका कार्यकाल रहा था मात्र तेरह दिन का। कितने दिन, तेरह दिन। अच्छा, सबसे ज़्यादा किसका है, तो जवाहरलाल नेहरू। जवाहरलाल नेहरू का जो कार्यकाल है वो सबसे ज़्यादा है। ग्यारहवें प्रधानमंत्री बने थे अटल बिहारी वाजपेयी और तीन बार हमारे प्रधानमंत्री रह चुके हैं। कितनी बार, तीन बार। अच्छा, इनका जन्म हुआ था 25 दिसंबर को, ठीक है, 25 दिसंबर को इनका जन्म हुआ था। तो 25 दिसंबर को हम मनाते हैं किस दिवस के रूप में, तो सुशासन दिवस के रूप में। 25 दिसंबर को, ठीक है, सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है। क्रिसमस डे मत याद रखना, ठीक है, वो अपना नहीं है, याद रहेगा, ठीक है। लेकिन सुशासन दिवस इसे एग्जामिनर जरूर पूछता है, आप जरूर याद कीजिएगा, सुशासन दिवस के रूप में मनाया जाता है 25 दिसंबर को, ठीक है। 2015 में इन्हें दिया गया प्राइज, कौन सा प्राइज, भारत रत्न, जो कि सर्वोच्च रत्न है भारत का, भारत रत्न ये दिया गया इन्हें कब, 2015 में।
कब दिया गया? 2015 में, ठीक है। अटल टनल जैसा आपको पता है कहाँ है, हिमाचल प्रदेश में है, तो इसे भी आपको याद करना है। देखते हैं हम, पृथ्वी पर स्वच्छ जल की मात्रा कितनी है, यानी जो स्वच्छ जल है उसकी मात्रा, प्योर जो वाटर है उसकी मात्रा है आपकी 2.5%, ठीक है। सिर्फ इतना ही जल जो है प्योर है पूरे पृथ्वी के ऊपर, पूरे वर्ल्ड में, ठीक है। और सतानवे दशमलव पाँच जो महासागरीय जल है उसकी लवणता ज़्यादा है, उसका टेम्परेचर ज़्यादा है, जिसकी वजह से उसे नहीं पीते हम। सिर्फ जो प्योर जल है वो काउंट होता है सिर्फ दो दशमलव पाँच प्रतिशत, या कहीं आपको तीन प्रतिशत भी मिल सकता है, साढ़े तीन प्रतिशत भी मिल सकता है, तो आप इसके साथ जा सकते हो। अगर नियर बाय है ऑप्शन तीन प्रतिशत है, साढ़े तीन प्रतिशत है, तो आप इस पर टिक कर सकते हो। अच्छा, पानी की जो प्योरिटी है, टीडीएस लेवल आपने सुना होगा, टीडीएस लेवल, ठीक है। पानी की प्योरिटी को हम चेक करते हैं टीडीएस मीटर से, टोटल डिजॉल्व सॉलिड इसे हम कहते हैं। तो डब्ल्यू एच ओ जो हमारी संस्था है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, इसने टीडीएस मीटर दिया था एक, मतलब कितने टीडीएस पर जो है पानी अच्छा होता है हमारी सेहत के लिए, कितने से कम जो है, आ, कितने से ज़्यादा जो है ख़राब होता है। तो देखिए, अगर टीडीएस मीटर आप, आपके घर में है, अगर आप चेक करते हैं तो अब आपको पता होगा, अगर 300 से कम है टीडीएस आपका, पानी का टीडीएस अगर 300 से कम है तो बिल्कुल क्या है, एक्सेलेंट है आपके पीने लायक, ठीक है। वो पानी बिल्कुल अच्छा है आपके पीने के लिए। अगर उसका टीडीएस लेवल 1200 से ऊपर है तो हानिकारक है आपके शरीर के लिए, ठीक है। जल के लिए दिया था, वैसे ही जो है साउंड के लिए भी दिया था, सुनने के लिए। डब्ल्यू एच ओ से क्लियर कर देता हूँ आपको। साउंड के लिए क्या किया था डब्ल्यू एच ओ ने, साउंड को हम किसमें मापते हैं, तो डेसिबल में मापते हैं, ठीक है। इसका जो यूनिट है वो क्या है, डेसिबल। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, प्रवासन आयोग यानी माइग्रेशन कमीशन किस राज्य सरकार द्वारा बनाया गया, ठीक है। कौन सी स्टेट गवर्नमेंट ने जो है प्रवासन आयोग यानी माइग्रेशन कमीशन बनाया, ये है उत्तर प्रदेश गवर्नमेंट, यानी ऑप्शन नंबर हमारा फर्स्ट यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। उत्तर प्रदेश की राजधानी क्या है, तो लखनऊ है। सीएम है यहाँ के योगी आदित्यनाथ। और वहीं पे अब बात करें तो लखनऊ में जो है डिफेंस, डिफेंस एक्सपो हुआ था आपका 2020। और वहीं पे अगर मैं बात करूं आगरा, आगरा में लोकेटेड है आपका क्या, ताजमहल, जो कि आपके यमुना नदी की वजह से खराब हो रहा है। अगर हम बात करें यहाँ से एक और स्टेट की जिसका नाम है हरियाणा, तो हरियाणा पहला ऐसा स्टेट बना था जिसने फॉरेन डिपार्टमेंट बनाया था अपने राज्य में, ठीक है। फॉरेन डिपार्टमेंट बनाने वाला, फॉरेन विभाग बनाने वाला पहला राज्य था आपका हरियाणा। नेक्स्ट देखते हैं हम, हाल ही में नासा द्वारा प्रक्षेपित मंगलयान के हेलीकॉप्टर का नाम क्या है, ठीक है। तो नासा ने अभी एक नया मंगलयान भेजा, तो इसके जो हेलीकॉप्टर का नाम है ये है इंजीनियूटी, यानी ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे। इसे क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसका जो नामकरण किया गया वो भारतीय मूल की एक लड़की थी, उन्होंने उसने जो है इसका नामकरण किया, ठीक है। तो इम्पोर्टेंट हो जाता है। नासा से मैं आपको अभी एक क्वेश्चन कराऊंगा, पहले हम समझ लेते हैं कि नासा का जो मंगलयान है लॉन्च कब हुआ। तो अभी हाल ही में जो है तीस जुलाई 2020, 30 जुलाई 2020 को जो है मंगलयान भेजा गया नासा द्वारा। नासा की फुल फॉर्म क्या है? National Aeronautics and Space Administration. इसका हेडक्वार्टर है आपका वाशिंगटन डीसी अमेरिका में। कहाँ पे है? वाशिंगटन डीसी अमेरिका के अंदर। नासा जो है अमेरिका की स्पेस एजेंसी है। फुल फॉर्म मैंने आपको बता दी, National Aeronautics and Space Administration. इसका गठन हुआ था 1958 में। अब गठन की बात करना है क्योंकि यहीं से आपको एक और चीज़ याद रहेगी, डीआरडीओ। डीआरडीओ आपको पता है हमारी defence research and development organisation है भारत की, जो कि भारत की वायु सेना होगी आपकी, ठीक है, थल सेना होगी, जल सेना होगी, उनके लिए उपकरण बनाती है, हथियार बनाती है, ठीक है, नए नए रोबोट बनाती है। काफ़ी जो है योगदान रहा है इनका डिफेंस के क्षेत्र में। तो इसकी स्थापना भी कब हुई थी? 1958 में। उन्नीस सौ अट्ठावन में ही डीआरडीओ बना था आपका और उन्नीस सौ अट्ठावन में ही आपका नासा की स्थापना हुई। नेक्स्ट देखते हैं हम। नेक्स्ट है, हाल ही में राष्ट्रमंडल खेलों में कौन सा देश शामिल हो गया है? तो ये देश पहले भी शामिल था लेकिन बीच में इसने सदस्यता अपनी छोड़ दी थी, त्याग पत्र दे दिया था और दोबारा अब ऐड हो गया। तो ये कौन सा देश है? है हमारा पड़ोसी देश मालदीव। ठीक है, मालदीव ने क्या किया था 2016 में राष्ट्रमंडल खेलों से जो कॉमनवेल्थ गेम्स होती हैं उनसे सदस्यता अपनी वापस ले ली थी, लेकिन अब दोबारा उसमें ऐड हो गया। इसकी जो कैपिटल है वो है माले। और आज़ाद कब हुआ? तो 1965, पैंसठ में जो है ये आज़ाद हुआ। संविधान जो इसका 2008 में लागू हुआ और इब्राहिम मोहम्मद करके यहाँ के प्रेसिडेंट है। भारत और मालदीव के बीच में काफ़ी अच्छे रिलेशन रहे हैं कुछ एक सालों से, ठीक है। 1956 में जो है भारत और मालदीव के बीच में एक संधि हुई थी जिसे हम समुद्री संधि के नाम से जानते हैं। कब हुई थी? 1956 समुद्री संधि, समुद्री संधि हुई थी भारत और मालदीव के बीच में, ठीक है। 2014 में जब पानी की कमी आ गई थी यहाँ पे मालदीव के अंदर, तो भारत ने एक ऑपरेशन चलाया था, ऑपरेशन नीर, ठीक है, पानी की पूर्ति प्रोवाइड कराई थी। और 2004 में सुनामी आई थी, तब भी जो है इनकी हेल्प करी थी। और अभी भी जैसे कोरोना काल में भी काफ़ी हेल्प करी है मालदीव की, तो काफ़ी अच्छा रिलेशन है इनके साथ हमारे। नेक्स्ट देखते हैं हम, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्थ आवर डे 2020 कब मनाया गया? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अर्थ आवर डे 2020 ये मनाया गया आपका कब? 28 मार्च को, 28 मार्च 2020, ठीक है। हर साल अलग अलग डेट पे मनाया जाता है, तो 2020 का आप याद कीजिएगा 28 मार्च को, और अगले साल आएगा कब? तो 27 मार्च 2021 में अगले साल जो है मनाया जाएगा। अच्छा, मनाता कौन है इसे? तो W W F, W W F द्वारा मनाया जाता है। डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की फुल फॉर्म क्या है? World wide fund for nature. अंतर्राष्ट्रीय गैर सरकारी है, ऐसा संगठन है गैर सरकारी।
गैर सरकारी संगठन है। 1961 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका जो लोगो है वो है पांडा। पांडा क्या है इसका लोगो है। हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड में है इसका। जानवरों पे अगर कोई दुष्प्रभाव हो रहा है या फिर वनों पे कोई दुष्प्रभाव हो रहा है उसको रोकने के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू एफ की स्थापना की गई थी, ठीक है। इसके प्रेसिडेंट जो है करंट टाइम में वो है पवन सुखदेव। अभी जो है 2020 में 28 मार्च को मनाया गया अर्थ आवर डे, अभी अगले बार मनाया जाएगा 27 मार्च को। अच्छा, मनाते क्यों हैं? तो एक घंटे के लिए जो है गैर ज़रूरी जो बिजली है वो बंद कर दी जाती है इसमें, ठीक है। तो यूनेस्को, डब्ल्यू टी ओ, आपका हॉकी लीग जो भी है, ठीक है, डब्ल्यू एच ओ, ये सब इसको सपोर्ट करते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। आई होप आपको अच्छा लगा होगा आज का लेक्चर। तो thank you for watching us, have a good.